असलाम अलेकुम गाइस मैं हूँ तन्वीर स्याम और आप देख रहे हैं तन्वीर स्याम ओफिशल गाइस आज मैं आप लोग के साथ बहुत ही एक अच्छी प्यारी खूपसूरत और सबक मुझे स्टोरी शेयर करने जा रहा है स्टोरी कुछ इस तरह से है कि एक होटल पर बैठा होई शेक्स अपने दोस से बोलता है कि ये होटल पर काम करने वाला लिड़का इतना बेवकूफ है कि अगर इसके सामने पांसो का और पचास का नोट रखूं तो देख रहा है ये पचास का नोट ही उठाएगा वो थोड़ी देर के पर लड़के को वाज मारता है और उसके सामने दो नोट रख देता है लड़का पचास का नोट उठाता है और वापस अपने काम पर चले जाता है वो शक्स अपने दोस्त के साथ मिलकर कहका लगाता है, खुशी मिनाता है, खाना खाता है और चला जाता है फोटर पर बेठा हुआ तीसा शक्स ये सब कुछ देख रहा होता है वो शक्स लड़के के पास जाता है और पूछता है क्या तुम्हें पांसो का और पचास का फरक नहीं पता है वो बोलता है मुझे फरक पता है, लेकर मैं पचास का नोट इसलिए उठाता हूँ कि ये रुजाना किसी ना किसी आदमी को मेरा बेफकूफ़ाना काम दिखाने के लिए लाता है मुझे पचास सुपे मिल जाते हैं और ये खुश होकर चला जाता है जिस दिन मैंने पांसो का नोट उठा लिया, मेरी आमदिनी बंद हो जाएगी और ये खेल भी खत्म हो जाएगा इसलिए मैं पचास का नोट ही उठाता हूँ और मुझे खुशी होती है और ये भी खुश हो जाता है तो कहानी सुनाने का मकसद बस इतना सहा है कि जिन्दगी में कभी भी बहुत हुश्यार, फिलाफ और समयधार बने की जूरत नहीं होती कुछ जगा ऐसी भी होती हैं, कुछ मामलत ऐसे भी होते हैं, जहां पर बेफकुम पनकर ही समयधारी का मुझारा की हो जाता है तो अगर आप अपनी लाइफ में इस तरह के समयधार हैं, तो आप बहुत जल्दी आगे और कामयब होने वाले हैं तो कोशिश करें कि हर जगा पे अपनी समयधारी को इस्तिमाल मत करें, और अपनी जिन्दगी को इज़ए करें अगर आपको मेरी स्टोरी, मेरी कहानी अच्छी लगे, तो अपने दोस्तों, अपने फ्रेंट्स को शेयर कीजिएगा, अपने दौ़ा में याद रखीगा और इस पेज को लाइक, फॉलो और कमेर्ट जरूर कीजिएगा, अल्हापीस